हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में। IRCTC में दोस्तों दूसरे दिन आपको यहाँ पे भारी गिरावट आती हुई देखने को मिली। आज आपको देखने को मिला 19% से ज़्यादा स्टॉक गिरता हुआ देखने को मिला। एंड करके अपन सात आठ परसेंट अगर जोड़ दे तो डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे 25% से ज़्यादा की हमको दो दिन के अंदर गिरावट देखने को मिल गई है। तो फ्रेंड्स अब करना क्या चाहिए, because जो बाज़ार के अंदर गिरावट आ रही है वो किस चीज़ का यहाँ पे संकेत दे रही है, और IRCTC के इतना ज़्यादा गिरने के पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या है, क्या ये फोर थाउजेंड रुपीज़ के बिलो आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा? तो जो भी आपके डाउट्स है वो इस वीडियो में पूरे आपको बता दूंगा, क्या यहाँ पे आपको करना है, क्या करना है, बाय करना है आपको या फिर यहाँ पे सेल आउट कर देना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगता है तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स IRCTC में आज भी दूसरे दिन लगातार गिरावट जारी रही और कह सकते हैं भारी गिरावट यहाँ पे आती हुई देखने को मिली। मेजरली काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आपको देखने को मिलेगा, तो प्रॉफिट बुक होते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड बहुत तेज़ी से दोस्तों स्टॉक के अंदर डाउनफॉल यहाँ पे आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। आपको देखने को मिलेगा दो दिन के अंदर करीबन दस परसेंट का, माफ़ कीजिएगा, पाँच दिन में दस परसेंट की गिरावट दिखा रहा है, बट मेनली दो दिन के अंदर यहाँ पे करीबन पच्चीस परसेंट से ज़्यादा का डाउनफॉल आपको देखने को मिल गया है। क्लोजिंग फ्रेंड्स फोर फोर थ्री फोर के आसपास आती हुई देखने को मिली। ये फोर फोर वन फाइव जो दिखा रहा है वो थ्री थर्टी पे प्राइस है, एडजस्टेड प्राइस जो निकल के आई है वो फोर फोर थ्री फोर निकल के आई है। बट मेनली इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, क्योंकि निवेशक आपको देखने को मिलेगा अब अपना यहाँ पे पैसा खोता हुआ देखने को मिल रहा है। कल अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली कल पूरे दिन मोमेंटम बना हुआ था, स्टॉक अपसाइड में ट्रेंड आपको काम करता हुआ देखने को मिल रहा था, बट जैसे ही देखिए वो डाउनफॉल आया एंड जो कल का डाउनफॉल था, because कल क्या हुआ था देखिए पंद्रह परसेंट पे पंद्रह परसेंट के लोअर सर्किट पे कल स्टॉक बंद होता हुआ देखने को मिला था, लेकिन एडजस्टेड प्राइस के कारण स्टॉक सात परसेंट पे बंद हुआ। तो फ्रेंड्स कल का भी गिरावट आज आया तो सात से सात परसेंट के आसपास की गिरावट कल की थी और मेजरली फ्रेंड्स प्रॉफिट बुकिंग आज भी आपको यहाँ पे आती हुई देखने को मिली, इसलिए करीबन उन्नीस परसेंट एक दिन में डाउन जाता हुआ देखने को मिला। बीच में फ्रेंड्स काफ़ी कुछ होप बनी थी because stock में थोड़ा बहुत वापस से अपसाइड देखने को मिल रहा था, अपसाइड इन the sense की जितनी गिरावट आई थी उससे स्टॉक रिकवर करने की कोशिश कर रहा था, बट मेनली दोस्तों आज कोई ज़्यादा स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो तेज़ी नहीं बन पाई। 4909 का ओपन था, फिर 4377 का लो बना, लेकिन 4999 का हाई बना, तो पाँच हज़ार रुपये के लेवल को आज स्टॉक क्रॉस नहीं कर पाया, जो एक मेजर अब आपको देखने को मिलेगा स्टॉक का रेजिस्टेंस के तौर पे काम करेगा। अब आज गिरावट क्यों आई, देखिए फ्रेंड्स दो सबसे बड़े कारण है। सबसे पहला कारण आप जान के चलिए कि ये जब भी एफ एन ओ के बैन में आता है तब ऐसा मूव आपको देखने को मिलता है। हाँ, ज़्यादा गिरावट डेफिनेटली अभी आपको देखने को मिल रही है, लेकिन मेजरली फ्रेंड्स आज एक प्रॉफिट बुकिंग आई थी because ये फ्यूचर एंड ऑप्शंस के बैन में आपको जाता हुआ देखने को मिल चुका है, इसलिए फ्रेंड्स आपको IRCTC का स्टॉक के अंदर आज एक मेजरली प्रॉफिट बुकिंग आई है, because mainly जब भी कोई स्टॉक एफ एन ओ के बैन में आपको जाता हुआ देखने को मिलता है तो उसके अंदर एक प्रॉफिट बुकिंग आती है। लेकिन दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या है फ्रेंड्स, दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या है, रेलवेज़ के अंदर अब एक रेगुलेटरी बॉडी आती हुई देखने को मिलेगी।
कल भी आपको मैंने इसके बारे में बताया था और अब एक और दोस्तों जो खबरें हैं उसके हिसाब से रेलवेज़ के अंदर अब एक रेगुलेटरी बॉडी आती हुई देखने को मिलेगी। इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? रेगुलेटरी बॉडीज़ का मतलब वो होता है जो ध्यान रखते हैं कि कैस किस तरह से यहाँ पे कामकाज हो रहा है, क्या कोई दिक्कतें हैं, क्या यहाँ पे कुछ कह सकते हैं कि अंदर से कोई खराबी तो नहीं है, कुछ लोग धोखाधड़ी तो नहीं कर रहे हैं, यानी आपको फ्रॉड व्रॉड तो करते हुए देखने को नहीं मिल रहे रेलवेज़ के अंदर। तो इस सब के लिए फ्रेंड्स हो सकता है कि यहाँ पे सरकार जल्द ही एक रेगुलेटरी बॉडी का अनाउंसमेंट कर दे। इसके कारण IRCTC का स्टॉक दोस्तों यहाँ पे गिरावट में दिखा है, because ये रेलवेज़ के लिए डेफिनेटली फ्रेंड्स खबर बुरी नहीं है, बट अगर हम देखें तो अगर कभी भी कोई रेगुलेटरी बॉडीज आती है तो उस पर काफ़ी ज़्यादा देखिए दबाव बन जाता है दूसरी कंपनीज पे जो वर्क करते हैं, because उनको उनके अंडर काम करना पड़ता है और वो कुछ भी होता है तो डेफिनेटली फ्रेंड्स एक लेटर आ जाता है उनके पास अबाउट वार्निंग। तो इसके लिए फ्रेंड्स IRCTC का स्टॉक आपको मेजर एक प्रॉफिट बुकिंग दिखा रहा है, because अगर वो रेगुलेटरी बॉडी आती है तो डेफिनेटली फ्रेंड्स थोड़ी सी दिक्कतें आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन फ्रेंड्स गिरावट आई, चलिए ठीक है, बट सबसे बड़ा यहाँ पे क्वेश्चन आप सबके माइंड में यही होगा कि हमको बाय करना है या फिर इसको सेल आउट करना है। डेफिनेटली फ्रेंड्स आपके मन में ये क्वेश्चन होगा कि इसको बाय करके चले या फिर सेल करके चले। तो फ्रेंड्स देखिए स्टॉक डेफिनेटली आपको अपने हाई से काफ़ी गिरता हुआ देखने को मिल चुका है, करीबन 32% गिरता हुआ देखने को मिल चुका है अपने हाई से, यानी वो जो छः हज़ार रुपये का हाई बना है वहाँ से बत्तीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल चुकी है। लेकिन क्या ये पैनिक बटन है? तो फ्रेंड्स देखिए नॉट रियली सेज एक्सपर्ट्स. सबसे बड़ी बात क्या याद रखिएगा फ्रेंड्स, IRCTC एक ऐसी कंपनी है जो मोनोपोली है, यानी कंपनी मोनोपोली बिजनेस है, कंपनी का कोई कंपटीशन नहीं है। और लगातार फ्रेंड्स याद रखिएगा रेलवेज़ के अंदर ग्रोथ कांस्टेंट है। अगर मैं आपको कहूँ कि रेलवेज़ के अंदर क्या होने वाला है, वो पक्का ज़रूर यही बोलूँगा कि ग्रोथ है। याद रखिएगा फ्रेंड्स अभी तो आपको ट्रेन्स काफ़ी कम देखने को मिलती है, लेकिन आने वाले दिनों में याद रखिएगा जिस तरह से आपको देखने को मिलेगा कोविड का सीन कम हो रहा है, उसके कारण आपको देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर तेज़ी बन रही है। दूसरी बात क्या है, पैसेंजर्स आउट होते हुए देखने को मिलेंगे नहीं, पैसेंजर्स आपको जाते हुए देखने को मिलेंगे। एंड याद रखिए फेस्टिव सीजन तो वैसे ही चालू हो चुका है, तो वैसे ही बहुत ज़्यादा ट्रेन्स आपको चलती हुई देखने को मिलेगी। लेकिन आने वाले सालों में कितने ज़्यादा डेवलपमेंट्स होते हुए देखने को मिलेंगे IRCTC के अंदर, मेनली बुलेट ट्रेन की बातें चलती है, यानी बहुत नई नई ट्रेन्स देखिए यहाँ पे लाती हुई देखने को मिलेगी। तो इससे याद रखिएगा एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है, अगर रेलवेज़ है तो उसके अंदर ग्रोथ हंड्रेड परसेंट होगी। अब आज और कल की गिरावट डेफिनेटली फ्रेंड्स थोड़ा सा पैनिक क्रिएट करती है, बिकॉज मेनली IRCTC के निवेशकों को, IRCTC के शेयर होल्डर्स को एक आदत नहीं है कि स्टॉक के अंदर गिरावट आती है तो मामूली सी आती है, चार पाँच परसेंट में वो गिरावट पूरे समट के आपको वापस से स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन हमको पहली बार ऐसा देखने को मिलेगा कि दो दिन में बत्तीस परसेंट की गिरावट, तो ये जो सब कुछ आपको होता हुआ देखने को मिला है वो डेफिनेटली बहुत जल्दी हुआ।
लोग समझ नहीं पाए एंड अब आपको थोड़ा बहुत पैनिक क्रिएट होता हुआ देखने को मिल रहा है। बट फ्रेंड्स पैनिक क्रिएट नहीं करना। देखिए मार्केट का यही दस्तूर है कि वो कभी भी कुछ भी कर सकता है जो आप एक्सपेक्ट नहीं करके चल सकते हैं, ठीक है। तेज़ी हुई उसका भी आपने देखिए पार्टिसिपेशन किया, लेकिन अब गिरावट है तो थोड़ा सा दोस्तों आपको मार्केट को मूव देना पड़ेगा। मार्केट डेफिनेटली देखिए वापस आपको देगा, कंपनसेट करता है मार्केट हमेशा, लेकिन उनको ही जो पेशेंस रख पाते हैं। अगर इस पैनिक सेलिंग में आप भी अपना स्टॉक बेच देंगे तो फिर देखिए कोई मतलब नहीं रहेगा, बिकॉज गिरावट में आपने सेल आउट किया है। तेज़ी में करते तो ठीक है, लेकिन आपने गिरावट में सेल आउट किया है तो डेफिनेटली दिक्कतें बनेगी, क्योंकि आगे ना पीछे स्टॉक को बढ़ना ही है। अब क्या है, they don't advise investors to accumulate the stock, they ask long term investors to hold stock as it fundamentally are still strong. So friends company fundamentally 110% बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बट टेक्निकल करेक्शन आपको आता हुआ देखने को मिला। टेक्निकल क्या, स्टॉक ने एक बहुत बढ़िया तेज़ी दिखा दी थी, प्रॉफिट बुकिंग के कहीं भी देखिए कोई पॉइंट नहीं था, यानी स्टॉक के अंदर थोड़े से गैप्स क्रिएट हो गए थे। गैप्स का मतलब क्या होता है, देखिए जब भी शेयर गैप अप खुलता है ना तो वहाँ पे जो कैंडल फॉर्म होती है, जैसे एक कैंडल ही आपको बनाता हूँ, अब इसके बीच में क्या होता है, ये गैप क्रिएट हो जाता है। ये जो गैप आपको दिख रहा है ना, ये क्रिएट हो जाता है, और इस गैप को फिल करने के लिए बहुत बार क्या होता है, मार्केट के अंदर भी गिरावट आती है, और कभी कभार अगर स्टॉक के अंदर गैप क्रिएट होता है तो वो गैप क्रिएट करने के लिए आपको स्टॉक नीचे आता हुआ देखने को मिलता है। जो गैप वापस आपको दिखा देता हूँ, गैप ये वाला है, ये जो गैप है, अब इसके बीच में ये जो जगह बच रही है ना फ्रेंड्स, इस जगह को फिल करने के लिए बहुत बार क्या होता है, स्टॉक के अंदर डाउनफॉल आपको आता हुआ देखने को मिलता है, और वो ही अभी आता हुआ देखने को मिल रहा है, बिकॉज स्टॉक ने एक बढ़िया तेज़ी दिखाई है। बट आने वाले दिनों में जैसे मैंने कहा कि कंपनी का मार्केट कम नहीं होने वाला है। अब वो क्वेश्चन कि अगर आपने यहाँ पे छः हज़ार रुपये के लेवल पे लिया है तो आप क्या करें, तो फ्रेंड्स मैं अभी भी कहूँगा होल्ड करिए। होल्ड क्यों करना है, सबसे जैसे मैंने कहा कि कंपनी के फाइनेंशियल्स पे दोस्तों ने डाली है, कंपनी को आपको कोविड के अंदर भी बढ़िया काम करते हुए देखने को मिल रही है, और अब तो देखिए कोविड बहुत जाता हुआ देखने को मिला है। सितंबर 2020 के नंबर्स दोस्तों जो निकल के आए थे वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे, और याद रखिएगा अब जब नंबर्स निकल के आएंगे तो वो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेंगे। तो चीज़ों को समझिए, अभी पैनिक सेलिंग डेफिनेटली मार्केट में हो रहा है। मार्केट में ऐसा नहीं कि IRCTC अकेला गिर रहा है, काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स गिरते रहे जो स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके थे, लेकिन अब IRCTC दोस्तों फिर चलेगा। जस्ट पेशेंस रखना है। मुझे लगता है कि कल से वापस से तेज़ी की शुरुआत हो सकती है। आज चार हज़ार चार सौ पे डेफिनेटली आपने स्टॉक ने क्लोजिंग देता हुआ नजर आया, बट मुझे बहुत कम चांसेस लगते हैं कि फोर थाउजेंड के बिलो आपको स्टॉक जाता हुआ देखने को मिलेगा। जस्ट होल्ड करिए, अभी नई एंट्री जब तक सजेस्ट नहीं करूंगा जब तक stock four thousand six hundred fifty rupees के ऊपर एक बार भी क्लोजिंग नहीं दे देता है। अदरवाइज जिनके पास भी शेयर है होल्ड करिए। अगर आपने छः हज़ार रुपये के आसपास भी बाय किया है तब भी मैं आपको कहूँगा कोई चिंता की बात नहीं है, स्टॉक में तेज़ी बनेगी। हो सकता है कि देखिए थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन देखने को मिले पाँच हज़ार रुपये के लेवल को क्रॉस करने से पहले, बट वो consolidation is for good. Consolidation जब भी होता है एक बेस क्रिएशन होता है। अभी स्टॉक में बीच में बहुत ज़्यादा बेसेस नहीं बने, जिसके कारण दोस्तों आपको देखने को मिलेगा तो एक गिरावट आई है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। कल मुझे लगता है कि स्टॉक में जो गिरावट है वो डेफिनेटली एक एंड पे आएगी। कल गिरावट कम होती हुई देखने को मिलेगी। हो सकता है कि शुरुआत में थोड़ी बहुत आपको गिरावट देखने को मिले, बट मुझे लगता है कि कल मेजर रिएक्शन स्टॉक में पॉजिटिव ही आना चाहिए, तो डेफिनेटली होल्ड करने की सलाह होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े हो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.